साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी की जो भर्तियां हैं आपको लेखपाल हो गई, बीडीओ और VPO जो पंचायत अधिकारी होता है उसके बारे में बात करेंगे कि इन दोनों जॉब में मतलब लेखपाल की होगी और देखो बीडीओ और VPO तो एक ही किस्म की जॉब है, तो इन भर्तियों में कौन सी जॉब बेहतर है आपके लिए ये बताऊंगा। मैंने कंपैरिजन करके बताया है और सारी चीज़ें एक एक क्लियर क्रिस्टल हो जाएंगी आपको, कौन सी जॉब आपको ज्वाइन करनी चाहिए, कौन सी जॉब ज्वाइन नहीं करनी चाहिए और किस जॉब में कितना मतलब वर्कलोड है और कितनी सिरदर्दी है, इसके बारे में हम बात करेंगे साथियों। दूसरा साथियों, किस जॉब में जो प्रमोशन होता है वो अच्छे से होता है या छुट्टियां आपको कितनी मिल पाती हैं उसके बारे में बात करेंगे। अब देखो सबसे बड़ी बात होती है कि छुट्टियां वगैरह और आगे की पढ़ाई कैसे कर सकते हैं, तो इसके बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम जैसे 2000 ग्रेड पे की जॉब पे आ गए, लेकिन आगे की जो पढ़ाई करेंगे अच्छी मतलब पोस्ट के लिए तो वो कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, इस बारे में भी हम चर्चा इसमें करने वाले हैं साथियों। ठीक है, दूसरा बहुत ज़्यादा एक चीज़ आता है कि किस जॉब का बहुकाल कितना है और क्यों। भाई सीधी बात है कि किस जॉब में कितनी मतलब रेस्पेक्ट है आपकी और क्यों है, वो अगर रेस्पेक्ट है तो क्यों है। दूसरा, ऊपरी कमाई किस जॉब में ज़्यादा है, मैंने एक वीडियो पहले भी बना रखा हूँ और मैंने बताया भी था कि ऊपरी कमाई किस में ज़्यादा है और रिस्क बहुत कम है जिसमें कमाई होती है, और लोग सरकारी जॉब में इसलिए आना चाहते हैं। सिक्योर जॉब होती है, सीधी बात है, चाहे रिसेशन आ जाए चाहे मंदी या कुछ भी हो जाए, लेकिन आपको जैसे कोरोना का पेंडेमिक आ गया या रिसेशन आ गया कभी, तो आपको जॉब की सैलरी मिलती रहेगी। प्राइवेट की तरह नहीं है, चाहे कितनी भी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में आप काम कर रहे हो तो कुछ नहीं होगा, आपको धक्के मार के बाहर निकाल दिया जाएगा, कोई मतलब नहीं है। जैसे पेंडेमिक कोरोना आया था तो उसमें क्या कर रहा, बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई, अच्छी अच्छी कंपनियों में जो एमएनसी मल्टीनेशनल कंपनी थी उनमें जॉब चली गई बेचारों की, ठीक है। लेकिन सरकारी जॉब इसलिए सिक्योर है कि आपको कुछ भी हो जाए, आपदा, भूकंप, बाढ़, त्रासदी कुछ भी आ जाए, लेकिन आपकी जॉब नहीं जाएगी, इसलिए लोग ज़्यादा इसी को प्रेफर करते हैं और ये सबसे बड़ा कारण भी है। ठीक है साथियों, तो इसमें हम देखेंगे बीडीओ और VPO और लेखपाल की भर्ती में कौन सी बेहतर है, क्या कंपैरिजन है, सारा सारा एक एक वन बाई वन करके बात करूंगा। और साथियों को चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो। थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको सारी चीज़ क्लियर समझ में आ जाएंगी। ठीक है साथियों, आओ देखते हैं। देखो साथियों, आपको जैसे ग्राम विकास अधिकारी जिसे भी कहते हैं बीडीओ, ठीक है, एक होता है ग्राम पंचायत अधिकारी जिसकी चौदह सौ अड़सठ पोस्ट है, इसका पेपर हुआ नहीं है अभी, चौदह सौ अड़सठ पोस्ट है VPO की, और एक लेखपाल जो राजस्व लेखपाल आपका होता है। अब देखो सबसे बड़ी बात यह है साथियों, जैसे सैलरी की मैंने लेखपाल की सैलरी आपको बताई थी, एक बार और सैलरी बताऊंगा। जैसे सैलरी किसकी कितनी होती है इसमें ये जानते हैं किसमें कितनी सैलरी मिलती है और क्या क्या इंसेंटिव भी मिल जाते हैं। तो दोनों की सबसे पहले सैलरी की ही बात करेंगे, सैलरी किसमें क्या मिलेगी सबसे पहले देखते हैं साथियों, सैलरी के बारे में बताता हूँ। ठीक है, तो सैलरी देखो जैसे VPO और तुम्हारी बीडीओ एक ही बात है और तुम्हारा लेखपाल।
सैलरी सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से आपको जो आ रही है, एट पे कमीशन लगने वाला है बहुत जल्द आपका। देखो ग्रेड पे दो हज़ार का ही है, चाहे तुम्हारा VPO कर लो और चाहे VDO और चाहे लेखपाल का, दो हज़ार ग्रेड का दो हज़ार ग्रेड पे है। बेसिक पे मिलता है आपको इक्कीस हज़ार सात सौ, ठीक है साथियों, ये मालूम होना चाहिए आपको। डियरनेस अलाउंसेस अभी छियालीस परसेंट है, लेकिन जब आपकी चाहे VDO में जॉब लगे चाहे लेखपाल में, आपकी जो डीए होगा वो फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, तब तक आपको फिफ्टी परसेंट पे ही मिलेगा, तो दस हज़ार आठ सौ पचास रुपये। एच आर ए शहरों के हिसाब से होता है, मैंने कहा बड़े शहर होते हैं जैसे आ बा और सा श्रेणी में शहर बटे होते हैं, जैसे लखनऊ में हो गया तो चौबीस सौ, उससे छोटे नगर पंचायत वगैरह होते हैं तो उसमें मिलती हैं आपको बारह सौ, और क्षेत्र जैसे गांव ग्रामीण का क्षेत्र हो गया, कस्बा हो गया, तो उसमें मिलते हैं आपको आठ सौ रुपये। तो एक हज़ार रुपये मान के चलता हूँ मैं, तीनों में मैंने मान लिया कंपेरिजन में तीन मतलब आवास है एच आर ए जो हाउस रेंट अलाउंसेस है वो एक हज़ार रुपये। अगर इसको जोड़ोगे तीनों को तो ये बैठ रहा है तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास। अब देखो तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास आपकी ग्रॉस सैलरी है साथियों, ठीक है, क्या हो गई, एक तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास आपकी ग्रॉस सैलरी बनी, ठीक है। इसमें से आपका ten percent N P S cut जाएगा, ठीक है, क्या कट जाएगा, N P S ten percent, national pension scheme, ठीक है, इसमें से दस परसेंट कटेगा और दस परसेंट इतना ही परसेंट सरकार मिलाएगी, उस पर तेरह चौदह परसेंट आपको ब्याज मिलेगी, उसके बाद आपके महीने में जमा होते रहेंगे हर महीने उसमें, तो तीस हज़ार एक सौ पचानवे रुपये आपके मिलेंगे, मतलब मोटा मोटा सोचें आपको तीस हज़ार एक सौ पचानवे, तीस हज़ार प्लस रुपये आपको हर महीने सैलरी के रूप में मिलेंगे। लेकिन साथियों ये तो होगी VDO VPO की बात, तो इसमें क्या मतलब कोई अलग मिलता है कि हाँ थोड़ा सा इसमें अलग है, जैसे मैंने आपको कंपैरिजन बताया था तभी बताया था, और लेकिन मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था लेखपाल की सैलरी के बारे में तभी बताया था। सेम सैलरी तो आपको मिलेगी, तीस हज़ार रुपये तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगी, तो मान ही लो। एक होता है इसमें थोड़ा सा इंसेंटिव टाइप का मान लो, कुछ भी मान लो आप, जैसे आय की, जाति की और मूल निवास प्रमाण पत्र की लेखपाल रिपोर्ट लगाता है, और एक दिन में आप एवरेज मान के चलिए पच्चीस से तीस रिपोर्ट तो लेखपाल लगा ही देता है अगर वर्क करता है तो, ठीक है। तो पच्चीस से तीस रिपोर्ट लगाएगा पाँच रुपये के हिसाब से, पाँच पाँच या पंद्रह मतलब डेढ़ सौ रुपये या सौ डेढ़ सौ रुपये के उसके बन जाते हैं। तो तीन हज़ार से लेकर साढ़े चार हज़ार या तीन हज़ार ही मान के चलो, उसका इंसेंटिव हो जाता है। ये सैलरी उसकी अलग हो जाती है इनसे, ठीक है। VDO में इतनी सैलरी सैलरी नहीं मिलेगी। अब उसकी बात नहीं कर रहा हूँ कि इलीगल तरीके से, लीगल तरीके से बात कर रहा हूँ कि ये लीगल है, सरकार आपको देती है पाँच रुपये प्रति प्रमाण पत्र देती है, ठीक है साथियों। तो मंथली एवरेज सैलरी जो बन जाती है तीन हज़ार से साढ़े चार हज़ार के समथिंग में बन जाती है आपकी, ठीक साथियों। आगे देखते हैं, एक तो ये सैलरी का समझ में आया होगा आपको, प्रोफाइल सैलरी के हिसाब से VDO से बेहतर है लेखपाल, एक बात ये समझ में आ गई होगी आपको। दूसरी बात करते हैं साथियों, इसमें जो वर्क प्रोफाइल होता है वो आपका क्या होता है और तुम्हारा लेखपाल में क्या होता है, VDO VPO में क्या होता है। देखो जो VDO होता है ग्राम विकास अधिकारी, जो ग्राम विकास उसके अंतर्गत काम करता है, ग्राम विकास विभाग के अंतर्गत, इसमें जो VDO काम करता है कृषि संबंधित योजनाएं लागू करवाता है, सिंचाई संबंधित, पेंशन योजना, जन कल्याण योजना, आवास योजना, ये इतने काम, इस, इतने काम जो होते हैं VDO के होते हैं। और साथियों अगर VPO की बात करें, सेम प्रोफाइल का ही है, उसमें कोई वो नहीं है। तो आपका VPO की बात करें तो पंचायती राज विभाग के अंतर्गत आता है ये, और इसमें सड़क हो गई, नाली हो गई, पंचायत घर की मरम्मत, मनरेगा, राशन कार्ड इत्यादि का काम VPO करता है। तो आपको काम भी समझ में आने चाहिए कि ये काम VDO करता है, ये काम VPO करता है। लेकिन साथियों लेखपाल क्या काम करता है, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं कि लेखपाल का क्या काम होता है। तो लेखपाल की बात देखते हैं। जो लेखपाल साहब होते हैं राजस्व लेखपाल में, तो को वो क्या काम करते हैं। देखो, जाति आय की रिपोर्ट लगाते हैं, मूल निवास वगैरह की, जाति आय और मूल निवास की रिपोर्ट लगाता है लेखपाल। दूसरा, जमीन की पैमाइश और सीमांकन करता है, ये भी काम ध्यान रखना, जमीन की पैमाइश यही करता है लेखपाल, और सीमांकन भी करेगा। शस्त्र लाइसेंस की रिपोर्ट लगाता है, लेखपाल ही लगाएगा। राजस्व न्यायालय से संबंधित मामलों में जांच की रिपोर्ट लगाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो राजस्व न्यायालय के जो मामले होते हैं, संबंधित मामले, उनकी रिपोर्ट भी लेखपाल लगाएगा। देखो साथी, उसके अलावा जैसे कहीं आग लग गई किसी के घर में, आकाशीय बिजली गिर गई, बाढ़ आ गई, सूखा हो गया, आपदा में हुए नुकसान का आकलन की रिपोर्ट भी लेखपाल लगाएगा। ठीक है साथी, लगाएगा और पीड़ित को मुआवजा भी दिलवाता है, सीधी बात है। और लास्ट में बहुत और भी काम रहते हैं, लेकिन भूमि की विरासत दर्ज करवाना इत्यादि काम इसके रहते हैं लेखपाल के। तो जॉब प्रोफाइल समझ में आ गया, कौन कौन से काम VDO और VPO के हैं और कौन कौन से काम तुम्हारे लेखपाल के हैं, इस प्रकार के समझ में आया होगा। अब देखो प्रमोशन के लिहाजा से देखते हैं। देखो प्रमोशन दोनों में ही मैं कहता हूँ ना, बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन अगर प्रमोशन की बात करें, प्रमोशन के हिसाब से तो तुम्हारा जो VDO में VDO लगोगे, VPO लगोगे, उसके बाद एडीओ लग जाओगे आप, ठीक है, सहायक विकास अधिकारी एडीओ, ठीक है, एडीओ पे आपका प्रमोशन हो जाएगा। उसके बाद लास्ट होता है VDO, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर या खंड विकास अधिकारी बोलते हैं, इस पर कोई नहीं पहुंचता भाई, सीधी बात है, ये तो रेयर केस होता है, ये तुम्हारा अधिकारी होता है, सीधी बात ये है। तो यहाँ पर ही पहुँच जाता है। तुम्हारा जो VDO होगा वो कहाँ तक पहुँचेगा, वो सिर्फ एडीओ तक ही पहुँच पाएगा, ज़्यादा नहीं। और हो सकता है कि कोई एक आध व्यक्ति यहाँ तक पहुँच जाए VDO तक, पर पहुँचता नहीं, मुश्किल बात है। अब देखो इसी प्रकार से इसमें भी होता है कि लेखपाल बनोगे आप, लेखपाल के बाद दस वर्ष बाद आपका प्रमोशन कानूनगो पे होगा, राजस्व निरीक्षक पे। लेकिन इसमें भी पहुंचना बड़ी मुश्किल बात होती है, इसमें प्लस माइनस पॉइंट होते हैं, बहुत सारे लोग लेखपाल से रिटायर हो जाते हैं और आरआई नहीं बन पाते। उसके बाद अगर तुम्हारी कम उम्र में जॉब लगी है तो नायब तहसीलदार बन जाओगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप पहुँच सकते हो तहसीलदार की पोस्ट पर। और बहुत ज़्यादा रेयर केस है कोई एसडीएम बन जाए, ठीक है। तो यहाँ से लेखपाल से व्यक्ति एसडीएम तक प्रमोट हो सकता है, लेकिन कम ज़रूरी नहीं कि हो ही जाएगा, ये भी बात आप समझना, ठीक है साथियों। साथियों वर्कलोड की बात करें, वर्कलोड कैसा रहेगा, जैसे वर्कलोड की बात करें, दोनों चैलेंजेस क्या हैं। देखो VDO VPO में ऑफिस जॉब टाइप की मान सकते हो आप, लेकिन गाँव में भी काम रहता है, लेकिन ऑफिस जॉब टाइप की मान सकते हो। और जो पॉलिटिकल प्रेशर रहता है, बिल्कुल रहता है पॉलिटिकल प्रेशर, और ये इसके साथ काम करता है प्रधान के साथ में, मतलब उसकी राय मशवरा लेना पड़ता है, तो उसके साथ में काम करेगा प्रधान के साथ में। और ये अपना प्रधान गांव का हो गया तो ये तुम्हारा ऑफिस में हो गया, इस प्रकार से रहता है। लेकिन लेखपाल में जो होती है फील्ड जॉब होती है, फील्ड वर्क होता है, आपको मालूम है, तहसील में काम रहता है उसका, पॉलिटिकल प्रेशर बहुत ज़्यादा नहीं रहता इस पर, ठीक है, रहता है लेकिन बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है कि अब उसी के दबाव में ही काम करेगा, कोई अधिकारी के दबाव में काम करेगा। अधिकारी के दबाव में तो काम करते ही लोग, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी मतलब नेता के अधिकार वो उसमें काम करेगा, वो स्वतंत्र है, ठीक है, अपनी रिपोर्ट अपने हिसाब से लगाता है लेखपाल, ठीक है साथियों। तो इसमें थोड़ा सा प्रधान का टच रहता है वीडियो भर्ती में, वीडियो भर्ती में नहीं, वीडियो जॉब में, भर्ती की बात नहीं कर रहा हूँ साथियों। दूसरा साथियों बात करते हैं जैसे गर्ल्स के लिए कौन सी जॉब बेहतर है। जैसे मैंने एक कंपैरिजन बताया था आपको कि गर्ल्स के लिए कोई भी ऑफिस की जॉब हो या किसी फील्ड की जॉब हो, फील्ड पे नहीं भेजा जाता है, उनको ऑफिस में रखा जाता है। तो VPO में भी और VDO में भी गर्ल्स को ऑफिस में ही रखा जाएगा, सीधी बात है, वो लड़कों का काम होता है ज़्यादा फील्ड पे रहना। और लेखपाल भर्ती में भी लड़कियों को ऑफिस में ही रखा जाता है, तो आपके लिए बेहतर है, कोई दिक्कत नहीं है। लड़कियों के लिए दोनों बेहतर है, लड़कियों के लिए ज़्यादातर जॉब बेहतर होती है, लड़कियों को ज़्यादातर ऑफिस दिया जाता है, लड़कों को काम पे मतलब फील्ड पे भेजा जाता है। अब आप कहोगे लड़कों के साथ नाइंसाफ़ी क्यों? भाई जो भी सोचते हो वो तो बात अलग है, लेकिन ऐसा रहता ही है जो मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा साथियों, किस भर्ती का कितना भौकाल है या किस भर्ती में कितना आपकी रेस्पेक्ट होती है। देखो VDO और VPO भर्ती एक अलग किस्म की जॉब है जो आपको प्रधान के साथ में रहेगा, लेकिन VDO को बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, VPO को बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन लेखपाल को ज़्यादातर लोग जानते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। गांव में हर बच्चा बच्चा जानता होगा लेखपाल कौन होता है। तो लेखपाल का जो रेस्पेक्ट होती है अच्छी खासी होती है, लेकिन VDO में ठीक ठाक होता है, ऐसी बात नहीं है, VDO उसके साथ काम करता है, लेकिन लेखपाल अगर रेस्पेक्ट के हिसाब से देखा जाए तो लेखपाल बेहतर है और VDO थोड़ा सा उससे नीचे आता है। अगर ऊपरी कमाई की बात करें साथियों, <laughs> ऊपरी कमाई में तो ये समझ लो कि आप कुछ भी कमा सकते हो, चाहे तुम्हारी वीडियो जॉब हो चाहे लेखपाल जॉब हो, लेकिन ये ऐसा एक बार समझ लेना, अगर आप ज़्यादातर इन चीज़ों के चक्कर में पड़ोगे तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, आप मतलब जेल की चक्की पीसोगे, सीधी बात ये है। तो आप अपने आप को थोड़ा सा सतर्क रखिए, कमाई करने के लिए कोई कुछ कुछ भी कमा सकता है, ये बात मान लीजिए आप, चाहे लेखपाल हो चाहे VDO हो चाहे VPO हो, सब कमा सकते हैं। लेकिन वही वाली बात होती है, जब कमाई के चक्कर में पड़ जाता है फिर आदमी दिखता नहीं है उसको सही और गलत, ठीक है। तो ये भी समझ लेना आप, आप अपनी ईमानदारी से काम करिए, दुनियादारी के चक्कर में मत पड़िए, भाई सीधी बात ये है। अगर छुट्टियों की बात करें, छुट्टियाँ किसमें क्या मिलती हैं साथियों, तो छुट्टियों में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आपको।
ये सी एल मिलती है, बिल्कुल मिलेगी भाई, सी एल चौदह मिलती है आपको, ई एल तुम्हारी कैजुअल लीव, अर्न लीव इस प्रकार से होती है, ठीक है। ई एल तुम्हारी मिलेंगी तीस, और संडे की छुट्टी होती है भाई, सीधी बात है, त्यौहार की छुट्टी होती है ई टी सी। और इसमें भी ऐसे ही होता है, संडे की छुट्टी रहेगी, गवर्नमेंट के जितने भी हॉलीडे हैं उनकी छुट्टी रहेंगी, और सी एल की छुट्टी रहेगी, चौदह मिलेंगी, ई एल तीस मिलती हैं। तो इस प्रकार से रहता है। कंपेरिजन मैंने आपको बताया। और क्या कौन सी जॉब बेहतर, लड़कियों के लिए तो मैं बात करता हूँ, लड़कियों के लिए हर जॉब बेहतर है क्योंकि उन्हें ऑफिस वर्क दिया जाता है, ज़्यादा फील्ड का वर्क लड़कियों को दिया ही नहीं जाता, तो कोई सी जॉब हो, ठीक है। और लड़कों के लिए थोड़ा सा कंपैरिजन करके मैंने यही बताया कि लड़कों के लिए कौन सी जॉब बेहतर है, ठीक है। तो ये हो गया पूरा का पूरा मैंने वीडियो और लेखपाल की बारे में कंपैरिजन बताया, उसके वर्कलोड बताया, उसके वर्क प्रोफाइल बताया, और कौन सी जॉब में, देखो भाई सीधी बात है, चाहे आपकी VPO की जॉब हो, VDO की जॉब हो, चाहे लेखपाल की जॉब हो, अगर आप आगे की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अपना टाइम है वो फिक्स करना पड़ेगा, अपना आप से मैनेज करना पड़ेगा। कोई ऐसा नहीं है कि आपको मतलब रोज़ाना पढ़ने के लिए इतने घंटे दिए जाएंगे, भाई सीधी है, फिक्स टाइम अपना निकालो और काम अपना पढ़ाई में ध्यान लगाओ। अगर आगे की करनी है तो, नहीं करनी है तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से मैनेज करना होता है हर जॉब में, तो मैनेज आप खुद करोगे, कोई टाइम आपको इतना ज़्यादा मिलता नहीं है। किसी भी जॉब में काम करोगे तो तुम्हारा थोड़ा सा प्रेशर रहता ही रहता है, ठीक है साथियों। तो ये रहा कंपेरिजन। अगर कौन सी जॉब बेहतर है, आप मेरे को आप खुद बताइए कौन सी जॉब बेहतर है और कौन सी जॉब बेहतर नहीं है, ठीक है साथियों। तो ये रहा वीडियो, वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर दबा देना, जिससे मेरे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, ठीक है साथ, धन्यवाद।